Tuesday technical talk में आपका स्वागत है। आज का टॉपिक है swing trading और ये मेरा फेवरेट टॉपिक है क्योंकि ये मेरा फेवरेट स्टाइल ऑफ ट्रेडिंग है। swing trading होता क्या है? एक swing trading मतलब एक एक से लेके पांच दिन सात दिन तक की ट्रेडिंग करते हो, उसको बोलते हैं swing trading. अभी आइडियली इस पे टेक्निकल एनालिसिस ही यूज होता है क्योंकि फंडामेंटल तो पांच दिन में चेंज नहीं होते, सो, और हम खाली टेक्निकल की ही बात करते हैं यहाँ पे। सो swing trading, और इसमें क्या है कि टाइम कम लगता है, मुझे रोज स्क्रीन के सामने छह घंटे नहीं बैठना है, ना ही मुझे बार बार ट्रेड करके अंदर बाहर करना है जैसे डे ट्रेडिंग में होता है। तो एक ट्रेड लिया, उसको चार पांच दिन तक रुका और उसमें परसेंटेज गेन ज्यादा होता है, उसमें रिटर्न्स भी ज्यादा मिलते हैं और टाइम भी कम लगता है। और अगर आप फ्यूचर में करते हो तो बहुत ही अच्छा है। सो, मुझे मेरा फेवरेट है swing trading. हमारा एक swing trading पे एक स्पेशल कोर्स भी है, आप बाद में चेक कर सकते हो। तो swing trading is one to five days, five one to seven days maximum, दस दिन तक कभी कभी लगा तो कर सकते हैं, राइट। तो चलिए देखते हैं कि डेली रूटीन, मतलब आपको swing trading करने के लिए क्या क्या करना पड़ेगा, उसके प्रोज एंड कॉन्स क्या है। सो, पहले वीकेंड एनालिसिस, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है जो हम आपने देखा होगा बहुत बार मैं मास्टरमाइंड करके कुछ वीडियोस लगाता हूँ जो हम हर पंद्रह दिन में हमारे वन ईयर स्टूडेंट्स के लिए करते हैं ट्रेडर इन मी के प्रोग्राम के लिए, और उसमें से मैंने कुछ फ्री में यूट्यूब पे भी किए। तो टॉप डाउन अप्रोच होता है, जैसे मार्केट क्या है, सेक्टर क्या है, स्टॉक्स क्या है, और ये स्टॉक्स बाय लिस्ट क्या है, सेल लिस्ट क्या है, कौन सा सेक्टर अच्छा चल रहा है, कौन से स्टॉक्स उसमें टॉप परफॉर्मिंग है, और वो मेरा एक बाय लिस्ट सेल लिस्ट बन जाएगा। तो उसमें मुझे ज्यादा ऐसा कुछ पचास सौ स्टॉक नहीं है, मेरा स्टॉक लिस्ट बन जाता है पांच या सात या कभी कभी ज्यादा से ज्यादा दस स्टॉक का। उसके अंदर कुछ पांच छह बाय के रहते हैं, दो चार सेल के रहते हैं। और जिस दिन और अगले हफ्ते जब मार्केट शुरू होता है मंडे को, तो मैं सोचता हूँ कि कौन मार्केट कौन से डायरेक्शन में जा रहा है, ऊपर की तरफ जा रहा है तो मैं बाय लिस्ट से ट्रेड करूंगा, नीचे की तरफ जा रहा है तो मैं सेल लिस्ट से ट्रेड करूंगा। सो मैं मार्केट के वेव के साथ जा रहा हूँ, मार्केट के जोश के साथ जा रहा हूँ, ताकि टॉप डाउन अप्रोच मेंटेन रहे। सो ये आपको वीकल वीकेंड पे अच्छा काम करना पड़ेगा अगर आपको अच्छा swing trader बनना है। वीकेंड पे जब मार्केट बंद होता है तब आप क्या काम करते हो, बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आपको अच्छा पैसा बनाना है ट्रेडर के लिए। मार्केट के टाइम पे आप क्या काम करते हो, वो खाली एग्जीक्यूट करने का काम करते हो, क्योंकि सारे डिसीजंस पहले से ले चुके कि हाँ ये बुलिश है, ये बेरिश है, यहाँ पे बाय करना है, यहाँ पे सेल करना है। फिर क्रिएट बाय सेल लिस्ट, जैसे मैंने बताया, prepare a complete trading plan before the market opens. मतलब कंप्लीट प्लान में इसमें क्या है कि अगर मैं ये हमेशा बताता हूँ हमारे स्टूडेंट्स को कि मार्केट, जैसे आप चेस खेलते हो, chess is a mind game और market is also a mind game. तो अगर चेस में हम कैसे करते हैं कि हमारा हमेशा ये ध्यान रहता है कि सामने वाला क्या प्ले करेगा, वो अगर ये करेगा तो मैं ये करूंगा, वो अगर ये करेगा तो मैं ये करूंगा। वैसे ही अगर आप मार्केट में अगर ऐसा सोचो कि चेस है, सामने कोई बैठा है, तो अगर मार्केट ये करेगा तो मैं बाय करूंगा, अगर मार्केट ये करेगा तो मैं सेल करूंगा, अगर नहीं करेगा तो मैं कुछ भी नहीं करूंगा। That way if you think like a chess player you will never have, मतलब आपको कभी भी कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा।
बट हमारा काफी लोग क्या करते हैं, मार्केट को जो करना है करे, मैं तो यही करने वाला हूँ। आप पहले से डिसाइड कर लेते हो कि मेरे को बाय करना है, तभी जाके तकलीफ होती है। तो आप चेस की तरह सोचो, तो सारे प्लान बन चुके हैं कि अगर बाय करना है और बाय करना है तो कितना करना है, और किया तो कहाँ पे स्टॉप लॉस लगेगा और कहाँ पे प्रॉफिट बुक होने की शक्यता है, right. Then we go to the next one is enter orders in the system. पहले एक घंटे में ऑर्डर्स डाल दो, मतलब अगर आपका मार्केट ऑर्डर है तो मार्केट है, नहीं तो कोई लिमिट ऑर्डर है, जैसे इसके ऊपर जाएगा तो बाय करना है या इसके नीचे जाएगा तो बाय करना है। तो क्या मैं पहले पहले एक घंटे में पहले पंद्रह मिनट खाली मार्केट को ऑब्जर्व करूंगा और फिर पहले एक घंटे के अंदर सारे ऑर्डर्स को एग्जीक्यूट कर दूंगा और फिर मैं अपना काम कर सकता हूँ, मैं अपना जॉब कर सकता हूँ, बिजनेस कर सकता हूँ, जो भी करना है। और मैं अलर्ट्स डाल दूंगा, कुछ भी अलर्ट होगा तो मुझे या तो मैसेज आएगा या तो फोन आएगा या तो बीप होगा या जो भी है, तो मैं उसको ट्रैक कर सकता हूँ। Monitor at regular intervals. आजकल बहुत आसान हो गया, आपके सारे इतने सारे ऐप्स है, इतने सारे प्लेटफॉर्म्स है, और ऐप को खोला, चेक किया मार्केट किधर है, आपका ट्रेड कैसा चल रहा है, प्रॉफिट है, लॉस है। अगर वो अच्छा प्रॉफिट हो रहा है तो कुछ स्टॉप लॉस को ट्रेल करना है या एग्जिट करना है या जो भी है, सो you can interval पे, रेगुलर इंटरवल्स पे कर सकते हैं, right. Then putting trailing stop losses. Trailing stop loss मतलब अगर आप प्रॉफिट में आ गए एक बार तो आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस की बात करोगे, मतलब ट्रेलिंग, क्योंकि एक बार प्रॉफिट में आ गए, समझो एक परसेंटेज होता है कि मुझे तीन परसेंट प्रॉफिट में आ गया ना तो मैं ब्रेक इवन पे स्टॉप डाल दूंगा। अगर मैं पांच परसेंट प्रॉफिट में आ गया तो मैं दो परसेंट पे स्टॉप लॉस डाल दूंगा, क्योंकि ये अगेन शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग है, right, swing trading, day trading. तो उसमें प्रॉफिट हो गया तो वो बहुत बड़ी बात है, और हो गया तो उसको प्रोटेक्ट करना बहुत जरूरी है। काफी आपने आपका एक्सपीरियंस होगा कि कितनी बार ऐसा हुआ है कि प्रॉफिट अच्छा दिख रहा था, लिया नहीं और नीचे गया और लॉस में बुक लॉस में आपने ट्रेड को काटा हुआ है कितनी बार? मेरे साथ भी हुआ है। सो, एक बार प्रॉफिट हो जाता है तो मैं ध्यान रखता हूं कि मुझे प्रोटेक्ट करना है उसको, right. Then shut all external noise. बाहर का कोई नॉइज नहीं होना चाहिए। अगर आपने समझो ट्रेड लिया और फिर आप टीवी चालू करोगे, न्यूज़पेपर पढ़ोगे या किसी को फोन करोगे, बोलेगा ये, समझो आपने ट्रेड लिया है मारुति में और कोई बोलेगा अरे कल तो मारुति का रिजल्ट है, अरे कल ये ऑटो सेल्स के नंबर्स कम आए, अरे ये आने वाला है कंपनी में, और आपका दिमाग हिल जाएगा, आपका फोकस हिल जाएगा। तो हमारे जो वन ईयर प्रोग्राम है ट्रेडर इनमी में, हम लोग उसको पहले डूज एंड डोंट्स में कंडीशन साइन करवाते हैं कि आप बिल्कुल भी टीवी नहीं देखोगे, बिल्कुल भी न्यूज़ चैनल या कुछ भी नहीं देखोगे, न्यूज़पेपर नहीं पढ़े, और इनफैक्ट किसी से डिस्कशन भी नहीं करोगे। आपको जरूरत ही नहीं, आप अपना ट्रेड करो, अपना चार्ट देखो, अपनी सिस्टम ट्रेड करो। Make sense? So shut all external noise. This is how you should be trading. Now check position before market closes. जैसे मैंने बताया था लास्ट वाले डे ट्रेडिंग के भी एपिसोड में बताया था कि साढ़े तीन के पहले एक बार पोजीशन चेक करना बहुत जरूरी है। कभी कभी कहीं एक्स्ट्रा लॉट आ गया या एग्जिट हो गया, एंट्री हो गया या कुछ गड़बड़ हो गया, एक बार चेक करने में कोई खामी नहीं, right. Now let's go to the next part, pros and cons. मतलब अगर करेंगे तो क्या, it requires less time to trade day than day trading. इसमें टाइम बहुत कम लगता है, आपको पूरा दिन बैठना नहीं पड़ता है। But trade positions are subject to overnight. Overnight का रिस्क रहता है कि कल नीचे खुला, गैप डाउन खुला या गैप अप खुला। तो अब मैं आपको एक गैप अप गैप डाउन का एक गुरु मंत्र बताता हूँ।
ज्यादातर लोग डरते हैं और काफी डे ट्रेडर ऐसा जस्टिफिकेशन देते हैं कि रात को कुछ भी हो सकता है, हम लोग को डे ट्रेडर ही बनना है। अगर मैं बोलता हूँ कि इतने साल के एक्सपीरियंस के बाद, पच्चीस साल के ऊपर ट्रेडिंग कर रहा हूँ, चौदह साल से सिखा रहा हूँ, कि जो गैप अप गैप डाउन होता है, ऑफकोर्स होता है, बहुत बार होता है, बट अगर आपका सिस्टम सही है और आप सही दिशा में जा रहे हो तो ज्यादातर गैप अप गैप डाउन आपके फेवर में होगा पचानवे परसेंट ऑफ the time, और पांच परसेंट ऐसे होते हैं जो गैप अप अगेंस्ट में होते हैं। अब लेकिन ह्यूमन मेमोरी है, ह्यूमन बिहेवियर है कि हमको नेगेटिव चीजें ज्यादा याद रहती है। तो एक बार जब गैप डाउन आपके अगेंस्ट में हुआ था तो आपको वो बहुत सदमा या अभी भी याद है, लेकिन काफी बार आपके फेवर में होता है, वो आपको शायद याद नहीं होगा। So I am not worried about gap up down. Plus दूसरा है कि अगर आपने कंट्रोल में ट्रेड किया है, आपने लिमिट में ट्रेड किया, आपका रिस्क मैनेजमेंट सही है, तो even gap up gap down के बाद भी उतना नुकसान नहीं होगा। So that's the con. It makes maximize short term profit potential by capturing bulk of markets. पूरा स्विंग पकड़ने में आपका रिटर्न अच्छा होता है, आपका कैपिटल प्रोटेक्शन, कैपिटल का जो एप्रिसिएशन होता है वो अच्छे से होता है, परसेंटेज रिटर्न काफी अच्छा होता है। Abrupt market reversals can reverse result in substantial losses. कभी भी कुछ भी ऐसा न्यूज आ गया, सैटरडे को कुछ न्यूज आ गया, कुछ पॉलिसी चेंज हो गया, कुछ लॉकडाउन हो गया, आजकल तो वही चलता है, तो उसके वजह से शायद आपको अफेक्ट हो सकता है। Traders can rely exclusively on technical, खाली टेक्निकल पे काम करना है, सिंप्लीफाइंग the trading process, जो तो हम लोग हमेशा वही करते हैं। और यहाँ पे swing traders often miss longer term trends in favour of short term market moves. अब ये क्या है कि ये अगर आप स्विंग ट्रेड करते हो तो बड़ा जो ट्रेड है, पोजिशनल ट्रेड, वो कभी मिस हो सकता है। तो अगर आप पोजिशनल ट्रेड करना चाहते हो और बड़ा प्रॉफिट लेना है तो बीच में आपने स्विंग ट्रेड कर दिया तो पूरा व्यू हिल जाएगा, राइट। मेरे कुछ बड़े ट्रेड्स के वीडियो, अगर आप पहली बार ये चैनल पे हो तो मैं चाहता हूँ कि आप देखो। अंबुजा सीमेंट का ट्रेड है, जिंदाल स्टील का ट्रेड है, मारुति का ट्रेड है, डॉक्टर रेड्डी का ट्रेड है, भेल का ट्रेड है, लॉस और प्रॉफिट दोनों के ट्रेड्स है, उसमें बड़े बड़े प्रॉफिट्स है, बट वो पोजिशनल ट्रेड है। अगर उसको करने के लिए एक अलग माइंडसेट चाहिए, अलग व्यू चाहिए, अलग प्रोसेस चाहिए। ये स्विंग ट्रेड है। कभी हम पोजिशनल ट्रेड का भी एक वीडियो बनाएंगे, बट ये स्विंग ट्रेडिंग काफी फायदा होता है, काफी अच्छा है, सब कर सकते हैं, बिजी काम के साथ भी कर सकते हैं और रिटर्न भी अच्छा मिलता है, लेकिन सही सिस्टम से ट्रेड करना पड़ेगा, right. So I am so super excited कि ये हिंदी चैनल काफी बढ़ रहा है धीरे धीरे और आपको अच्छा भी लग रहा है ये सारे वीडियोस जो मैंने पहले इंग्लिश में कर चुका हूँ इंग्लिश चैनल पे। और मैं चाहता हूँ कि अगर आप अगर मुझे आपको लगता है कि अच्छे से मैं सिखा रहा हूँ और आपको आगे भी सीखना है, तो मैं चाहता हूँ कि खाली आप अपना, मेरा जो सबसे एक फेवरेट प्रोग्राम है, मेरा सबसे बेसिक प्रोग्राम है और सबसे इम्पॉर्टेंट और असरदार असरदार प्रोग्राम है, वो है कॉल्ड एनीबडी can trade. वो जल्दी आ रहा है, आप देखोगे उसमें बहुत बड़े बड़े स्पीकर्स भी है और आपके फेवरेट स्पीकर्स भी है, मेरे फेवरेट स्पीकर्स भी है। तो आप चेक करिए लिंक पे और बुक अपना टिकट बुक कर लिए जनवरी के लिए। तब तक के लिए good luck and good trading. अगले एपिसोड में फिर से मिलेंगे अगला टॉपिक के लिए। Good luck and good trading.